नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Eklavya PCS में। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है जनगणना 2011। हालांकि ये 10 साल पुरानी है, इसमें कोई दो राय है नहीं, और हम सब लोग जानते हैं कि 2021 में भी जनगणना होनी है विद्यार्थियों। लेकिन 2021 में जो जनगणना होगी उसका डेटा जो है आपको मिलेगा 2022 में जा करके, और 2022 के भी मैं समझता हूँ मिड 2022 में जा करके आपको ये मिल पाएगा। अब उस समय तक जितने भी एग्ज़ाम होने हैं, चाहे आपका पेपर जो है जो जून में लगा हुआ है पीसीएस का, या आपका लगा हुआ है आरओ एआरओ का, या आपका लगा हुआ है फॉरेस्ट गार्ड हो गया आपका, या आपका एग्ज़ाम हो गया वीडियो जो फिर से होगा, तो इन सभी एग्ज़ाम्स में आपकी जनगणना से सवाल आएंगे ही आएंगे, ये बात तय है। अब ये टॉपिक ऐसा है जो 100% फिक्स है कि यहाँ से सवाल आने ही आने हैं। तो जल्दी से बिना किसी देरी के इसके सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को हम पढ़ते हुए इसको ख़त्म करते हैं। देखिए देखिए सबसे पहली जो जनगणना हुई थी विद्यार्थियों वो हुई थी 1872 में। ये सवाल कई बार एग्जाम में सीधे सीधे आया है, ठीक है। भारत की प्रथम जनगणना हुई थी 1872 में, और उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? वो थे लॉर्ड मेयो, ध्यान रखना, लॉर्ड मेयो थे उस समय में भारत के वायसराय 1872 में। अच्छा, ये जो 1872 में जो जनगणना हुई थी लॉर्ड मेयो के समय में, ये बस लोगों को नॉर्मली गिन लिया गया था, ये दशकी जनगणना नहीं थी, यानी ऐसा कोई नियम नहीं था कि 10 साल बाद होगी होगी। भारत की पहली दशकी जनगणना हुई, यानी दशकी जनगणना का मतलब हो गया कि जो 10 साल के अंतराल पर होनी ही है, फिक्स कर दिया गया। ये हुई थी विद्यार्थियों 1881 में, जैसे कि आप देख पाएंगे, और ये हुई थी लॉर्ड रिपन के समय में, तो ध्यान रखना, ठीक है, पहली जनगणना और दशकी जनगणना। इसके अलावा अगर हम देखें कि अब तक कुल कितनी जनगणना हो चुकी है, तो देखो विद्यार्थियों अगर कुल पूछता है तो आप आंसर करेंगे 15। 1881 से अगर आप 2011 तक जोड़ोगे तो 15 निकल के आएंगे। और अगर कभी पूछ ले आज़ादी के बाद ये कौन सी जनगणना है जो 2011 में हुई, तो ये 7वीं है, ध्यान रखिएगा, सिंपल पॉइंट है, सीधे सीधे एग्जाम में मिलेंगे आपको। अच्छा, अगर हम आगे बढ़े तो देखें जनगणना किस सूची का विषय है विद्यार्थियों, तो जनगणना संघ सूची का विषय है, ध्यान रहे। इसके अलावा संविधान का अनुच्छेद 246 जो है वो ये कहता है कि प्रत्येक 10 वर्षों बाद जनगणना होगी। देखिए स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक हो सकती है क्योंकि ये पीडीएफ मेरे के स्टूडेंट ने तैयार की है, तो उसको थोड़ा इग्नोर मारिए, आप फैक्ट को देखिए, स्पेलिंग स्पेलिंग चेक मत करो इसकी, ठीक है, पहले बता दूं मैं आपको, फिर आपको कि स्पेलिंग इसमें गलत है, सर तो अंग्रेजी जानते ही नहीं है, ऐसा नहीं है, तो आप ध्यान रखिएगा। अच्छा, ये जो जनगणना है ये किस अनुसूची में आती है अगर आ, कभी पूछ ले तो, तो जनगणना के बारे में जो जानकारी दी गई है वो दी गई है संविधान की 7वीं अनुसूची में, ये भी आप ध्यान रखना, ठीक है। अनुच्छेद 246 और 7वीं अनुसूची आपसे पेपर में सीधे सीधे पूछी जा सकती है। इसके अलावा देखें तो जनगणना 2011 का जो नारा है वो है हमारी जनगणना हमारा भविष्य, ये भी आप ध्यान रखेंगे। और जो 15वीं जनगणना हुई है उसके जनगणना आयुक्त हैं, यहाँ पे आयोग लिखा है, ये होगा आयुक्त, ठीक है, इसे ठीक कर लेना, ये होगा 15वीं जनगणना के जनगणना आयुक्त, ठीक है, तो वो हैं सी चंद्रमौली, ध्यान रहे।
अच्छा, अब हम देखें यहाँ पर टोटल जनसंख्या कितनी है, तो यहाँ पर आप देख पाओगे टोटल जनसंख्या है एक सौ इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सतहत्तर। ये है टोटल जनसंख्या भारत की 2011 में। हालांकि अब ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, लेकिन आपसे 2011 की ही पूछेगा तो आप जवाब देंगे एक सौ इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सतहत्तर, इतने लोग हैं इंडिया में। इसमें से मेल कितने हैं यानी पुरुष कितने हैं विद्यार्थियों, तो पुरुष हैं इस पूरी टोटल आबादी का इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत और महिलाएं हैं अड़तालीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत, ध्यान रखना, ठीक है। यानी करीब करीब साढ़े इक्यावन परसेंट जो है पुरुष हैं और साढ़े अड़तालीस परसेंट जो है महिलाएं हैं। चलिए आगे देखें अगर हम, तो फिर है भारत की दशकीय वृद्धि दर। देखिए दशकीय वृद्धि दर का मतलब ये हो गया कि वर्ष 2001 से 2011 तक भारत की आबादी कितनी बढ़ गई, ठीक है, करोड़ में और परसेंटेज में दोनों में, ठीक है। तो अगर हम ये देखें कि, कि, कि पिछले 10 सालों में हमारी आबादी कितनी बढ़ गई, तो ये है 17.7%, यानी भारत की आबादी जो 2001 में थी उससे करीब करीब साढ़े सत्रह परसेंट जो है आबादी बढ़ गई 2011 में, ठीक है। अगर हम देखें करोड़ में ये डाटा कितना है, तो 2001 से लेकर 2011 तक भारत की आबादी में करीब करीब 18.18 करोड़ की वृद्धि हो गई। तो दोनों याद रखिएगा, अगर वृद्धि दर पूछे तो 17.7 और डायरेक्टली डेटा पूछे तो फिर आप आंसर करोगे 18.18 करोड़ लोग, इतने लोग बढ़ गए। अगर हम साल की वृद्धि देखें कि साल में कितनी वृद्धि हुई भारत में, तो देखो ये तो था दशकीय डाटा, और अगर हम वर्ष के अनुसार देखें तो प्रत्येक वर्ष जो हमारे यहाँ वृद्धि हो रही है वो है 1.6%, जैसा कि आप देख पाएंगे ये रहा, ठीक है। तो अगर वार्षिक वृद्धि दर पूछ रहा है तो आंसर होगा 1.6% और दशकीय पूछ रहा है तो आंसर होगा 17.7%। जैसे पूछे वैसे आंसर कर देना। आगे है लिंग अनुपात। लिंग अनुपात का मतलब होता है स्त्री और पुरुषों की संख्या, और ये हम निकालते हैं हजार पुरुषों पर, ध्यान रखना ये निकाली जाती है हजार पुरुषों पर, यानी भारत में हजार पुरुषों पर 943 महिलाएं मौजूद हैं, ठीक है, 943 महिलाएं मौजूद हैं, यानी भैया जो 57 पुरुष हैं उनको अपना जुगाड़ देखना पड़ेगा। तो देख लो, मेरी तो शादी हो गई, अगर आप कुंवारे हैं तो ये आपके लिए चिंताजनक बात हो सकती है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है साक्षरता दर। अगर हम भारत की साक्षरता की बात करें, लिटरेसी रेट कितना है, भारत के कितने परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं, तो पहले तो आप ये जान लो कि साक्षरता दर डिसाइड कैसे करी जाती है। तो बहुत ही आसान है। देखो भारत सरकार कैसे डिसाइड करती है, भारत सरकार डिसाइड करती है कि हर वो व्यक्ति जिसकी उम्र कम से कम 7 साल है, यानी 7 साल से ऊपर का प्रत्येक व्यक्ति। दूसरा, हर वो व्यक्ति जो अपना नाम लिखना जानता है भैया, यानी अगर आप 7 साल से ऊपर के हैं और अपना नाम लिखना जानते हैं तो सरकार आपको साक्षर मानती है। केवल ये क्राइटेरिया है, और केवल इस क्राइटेरिया यानी इतने से क्राइटेरिया में भी केवल भारत के 73% लोग आ रहे हैं। आप ये देखिए, केवल तिहत्तर परसेंट लोग आ रहे हैं, बाकी लोग अनपढ़ हैं, वो अपना नाम भी लिखना नहीं जानते। अच्छा, ये तो हो गई टोटल। अगर हम देखें स्त्री और पुरुष, तो देखो ध्यान रखना तिहत्तर परसेंट तो है भारत की टोटल आबादी जो पढ़ी लिखी है, और इस टोटल पढ़ी लिखी आबादी का अस्सी दशमलव नौ परसेंट जो है वो पुरुष पढ़े लिखे हैं, यानी जितने भी पुरुष हैं हमारे उसमें अस्सी दशमलव नौ पुरुष जो हैं वो अपना नाम कम से कम लिखना जानते हैं। और महिलाओं की बात करें तो जितनी भी महिलाएं हैं भारत में उनका करीब करीब चौंसठ दशमलव छः प्रतिशत महिलाएं जो हैं अपना नाम लिखना जानती हैं। ये काफ़ी कम है और हालांकि 2021 में जो डेटा आएगा वो ऑब्वियस बात है इससे बड़ा होगा। अगला डाटा है हमारे पास जनघनत्व का। जनघनत्व क्या है? तो देखो जनघनत्व जो है, सबसे पहले जनघनत्व होता क्या है आप ये समझ लो। जनघनत्व का मतलब है कि प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या, यानी एक किलोमीटर आप इधर जाइए, एक इधर जाइए, एक इधर जाइए, एक इधर जाइए, तो ये जो पूरा एरिया बना है ये हो गया एक वर्ग किलोमीटर, है ना। तो इस एक वर्ग किलोमीटर भारत में औसतन तीन सौ बयासी लोग निवास कर रहे हैं। ये पूरे भारत का डेटा है, राज्यवार डेटा अलग है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे जनघनत्व का मतलब हो गया प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या, जो कि है तीन सौ बयासी। चलिए आगे देखते हैं। अगर देखिए कोई पॉइंट आपको ना समझ में आए तो बेझिझक कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, मैं उसकी व्याख्या कर दूंगा, ठीक है। अगला है हमारे पास भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, यानी भारत में जो करीब करीब 121 करोड़ आबादी है वो पूरी दुनिया का कितना प्रतिशत है। तो भारत की जो कुल आबादी है पूरी दुनिया का सत्रह दशमलव सात प्रतिशत है, ध्यान रखेंगे। अब हम देखें भारत में शिशु जनसंख्या कितनी है। देखिए शिशु जनसंख्या का मतलब होता है जीरो से छः वर्ष तक के बच्चे। जीरो से छः वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं उन्हें शिशु कहा जाता है। और भारत में जो शिशु जनसंख्या है वो है तेरह दशमलव छः, ध्यान रखना तेरह दशमलव छः परसेंट टोटल आबादी का क्या है हमारे यहाँ पर बच्चे हैं। अब कुछ और बेसिक डेटा लेते हैं यहाँ पे। जैसे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य जो है वो है राजस्थान, ध्यान रखेंगे। और अगर आबादी के अनुसार पूछता है, आबादी के अनुसार सबसे बड़ा राज्य, तो वो है भैया अपना उत्तर प्रदेश, ये भी ध्यान रखा जाए। अच्छा, अगर 2011 की जनगणना के अनुसार हम देखेंगे सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश, तो देखो 2011 की जनगणना के अनुसार तो सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार था 2011 में। लेकिन अभी अगर पूछ ले कि अभी कौन सा है तो अंडमान निकोबार नहीं है, अब हो गया है लद्दाख। लेकिन चूंकि हम 2011 का डाटा पढ़ रहे हैं तो देखो अगर पेपर में वर्तमान शब्द जोड़ के दे कि बताइए वर्तमान में सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो, तो आंसर होगा लद्दाख। लेकिन अगर उसने पूछ लिया वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार, तो भले ऑप्शन में लद्दाख हो लेकिन सही होगा अंडमान निकोबार, क्योंकि 2011 उसने मेंशन किया है। इसके अलावा अगर हम देखें सबसे छोटा राज्य, तो सबसे छोटा राज्य गोवा आज भी है, और केंद्र शासित में देखें तो लक्षद्वीप ये आज भी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य तो मैंने आपको बताया यूपी है, बहुत आबादी है यूपी में, है ना। उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख तो 2011 में ही थी, उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख तो 2011 में ही थी, तो अब तो वो बहुत ज़्यादा है। और सबसे छोटा देखें तो सिक्किम में करीब करीब छः लाख आबादी है यहाँ पे, बस बहुत कम है, ठीक है, ध्यान रखना।
इसके अलावा जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य अगर देखा जाए केंद्र शासित प्रदेशों में, तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली, ध्यान रखना, और सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप, ठीक है। आबादी इनकी आपके लिए इतना महत्वपूर्ण नहीं है, हालांकि आप अगर जानना चाहें तो कमेंट कर दीजिए, मैं बता दूंगा, लेकिन पेपर में आबादी का डाटा आपसे नहीं लेगा, केवल आपको इतना पता है, यही महत्वपूर्ण है। चलिए जनघनत्व देखा जाए अगर तो सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो राज्य है हमारे यहाँ पर, जनघनत्व मैंने आपको समझाया प्रति वर्ग किलोमीटर में, में निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या, तो सबसे ज़्यादा जनघनत्व है बिहार का, 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में, यानी एक वर्ग किलोमीटर में 1106 लोग निवास कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे। और सबसे कम अगर हम देखें, सबसे कम जनघनत्व कहाँ पर है, तो वो है अरुणाचल में, केवल 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में, ध्यान रखना, ठीक है। तो बिहार और अरुणाचल प्रदेश। इसके अलावा अगर हम देखें केंद्र शासित प्रदेश में सबसे अधिक जनघनत्व कहाँ का है, तो केंद्र शासित प्रदेश में सबसे अधिक जनघनत्व है विद्यार्थियों दिल्ली का, ध्यान रहे, ठीक है। ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस वर्ग किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर में व्यक्ति निवास करते हैं यहाँ पे। दिल्ली का जनघनत्व है आपका, जो पीपल डेंसिटी है वो है ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस। ऑब्वियस बात है, हर जगह का आदमी दिल्ली भागता है। हम यूपी में रहते हैं तो यहाँ पर जब किसी को जॉब नहीं मिलती है तो वो दिल्ली भागता है, है ना। आसपास के जो क्षेत्र हैं वहाँ से भी सब लोग दिल्ली ही काम की तलाश में जाते हैं, तो ऑब्वियस बात है यहाँ का पीपल डेंसिटी बढ़ जाएगा। कम की अगर हम बात करें तो कम है सबसे कम अगर देखा जाए केंद्र शासित प्रदेशों में तो वो है अंडमान निकोबार, केवल 46 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं, ध्यान रखेंगे। सबसे अधिक साक्षर राज्य की हम बात करें, सबसे ज़्यादा साक्षर राज्य कौन सा है, तो वो है केरल, सबको पता है। 94% यहाँ की जो टोटल पॉपुलेशन है वो लिटरेट है। इसके अलावा सबसे कम बिहार है भैया, काफ़ी पीछे है, इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत आबादी ही बिहार की पढ़ी लिखी है, बहुत चिंताजनक स्थिति है। और अगर हम देखें तो केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज़्यादा अगर साक्षर राज्य की बात करें, देखिए यूटी का मतलब है यूनियन टेरिटरी, तो यूटी में जो यानी केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज़्यादा साक्षर राज्य है लक्षद्वीप, ध्यान रखना, 91.8% लोग यहाँ के पढ़े लिखे हैं। और सबसे कम की बात करें तो वो है दादर नगर हवेली, जिसके छिहत्तर दशमलव दो परसेंट लोग यहाँ पर पढ़े लिखे हैं। चलिए आगे देखते हैं, सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य, तो लिंगानुपात मैंने आपको बताया स्त्री पुरुषों की संख्या, यानी प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या को लिंगानुपात कहते हैं। तो सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य है केरल, आप लोगों को पता ही होगा। यहाँ पर एक हज़ार पुरुषों पर एक हज़ार चौरासी महिलाएं हैं, यानी चौरासी महिलाएं एक्स्ट्रा हैं, ध्यान रखेंगे। और अगर सबसे कम लिंगानुपात की बात करें विद्यार्थियों तो वो है हरियाणा में, यहाँ पर एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ उनासी महिलाएं हैं, तो ये काफ़ी चिंताजनक है। हालांकि अब इसमें काफ़ी सुधार हुआ है और आपको अगर याद होगा तो पीएम मोदी ने जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत की थी वो हरियाणा से ही की थी, और इसका उद्देश्य यही था कि हरियाणा में जो सेक्स रेशियो है उसको कैसे भी करके कंट्रोल किया जाए, ठीक है, ध्यान रखना।
अच्छा, अगर केंद्र शासित प्रदेशों में हम देखें लिंगानुपात, तो केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक लिंगानुपात है पांडिचेरी का, ठीक है, एक हज़ार सैंतीस, ध्यान रखिएगा ये है एक हज़ार सैंतीस प्रति हज़ार में, और सबसे कम है दमन दीव का छः सौ अठारह प्रति हज़ार में। चलिए आगे बढ़ते हैं, शिशु लिंगानुपात देख लें। देखिए शिशु लिंगानुपात का मतलब है जीरो से छः वर्ष तक के जो बच्चे जन्म लेते हैं उनमें प्रति हज़ार बच्चों में, यानी प्रति हज़ार पुरुष बच्चों में, पुरुष मतलब उनके लिए हम कहेंगे मेल चाइल्ड, उस पर कितनी फीमेल चाइल्ड होती हैं ये है। तो शिशु लिंगानुपात की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा शिशु लिंगानुपात है अरुणाचल प्रदेश में, ध्यान रखना। यानी यहाँ पर जो हज़ार जब पुरुष बच्चे जन्म लेते हैं तो उसमें नौ सौ बहत्तर जो है उनमें महिलाएं भी होती हैं, यानी हज़ार पुरुष बच्चों पर नौ सौ बहत्तर महिला बच्चियाँ हैं। अगर न्यूनतम की बात करें तो ये ऑब्वियस बात है हरियाणा में है, यहाँ पर हज़ार पुरुष बच्चों पर आठ सौ चौंतीस महिलाएं बच्चियाँ हैं, ध्यान रखेंगे। अगर हम यूनियन टेरिटरीज़ में देखें तो यूनियन टेरिटरीज़ में जो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात है वो अंडमान में है, ध्यान रखना, बच्चों का लिंगानुपात। यहाँ पर हज़ार पुरुष बच्चों पे नौ सौ अड़सठ महिलाएं बच्चियाँ हैं, महिला बच्चियाँ हैं, और सबसे कम जो है वो दिल्ली में है, ये चिंताजनक बात है। यहाँ पे हज़ार मेल बच्चों पर आठ सौ इकहत्तर फीमेल बच्चियाँ हैं, यानी फीमेल बच्चे हैं। और यूपी में अगर हम लिंगानुपात देखें, शिशु लिंगानुपात, तो यूपी में ठीक ठाक है, हज़ार पुरुष बच्चों पर नौ सौ उन्नीस महिलाएं बच्चियां हैं, ठीक है, महिला बच्चियां हैं, ध्यान रखेंगे। अब इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे आप देख लीजिए, मैं आपको केवल डाटा दे रहा हूं यहाँ पे। आगे देखें सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य, तो भैया सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य है मेघालय, ध्यान रखना, ठीक है। यानी पिछले दस वर्षों में मेघालय ने अपनी टोटल आबादी का सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत आबादी बढ़ा ली, यानी जितनी आबादी उनकी दो हज़ार एक में थी, मतलब दो हज़ार एक में जितनी आबादी थी उसका करीब करीब उन्होंने अट्ठाईस परसेंट आबादी अपनी बढ़ा ली है। और न्यूनतम की हम बात करें भैया तो वो है नागालैंड, यहाँ की आबादी बढ़ने की बजाय उल्टा घट गई है, ये एग्जाम में कई बार पूछा जा सकता है और गया है। तो न्यूनतम वृद्धि दर वाला राज्य है नागालैंड, यहाँ पर वृद्धि नहीं हुई है, उल्टा कमी हो गई। आप देखेंगे माइनस जो यहाँ पे लगा हुआ है वो कमी को दर्शा रहा है, माइनस जीरो पॉइंट सिक्स। तो यहाँ की आबादी बढ़ने के बजाय घट गई, कितनी घट गई ये भी ध्यान रखना, पेपर में पूछ सकता है। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य कौन सा है अगर पूछे तो, तो वो है दादरा नगर हवेली, पचपन दशमलव नौ प्रतिशत, ध्यान रखिएगा। और अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों में न्यूनतम देखें तो वो है अंडमान निकोबार सिक्स पॉइंट नाइन। तो केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई दादरा नगर हवेली में और सबसे कम वृद्धि हुई अंडमान निकोबार में। चलिए आगे बढ़ते हैं। जनसंख्या के इतिहास में महान विभाजक वर्ष कौन सा है? ये प्रश्न कई बार एग्जाम में आया है।
जनसंख्या के इतिहास में महान विभाजक वर्ष कौन सा है? 1921। 1921 महान विभाजक वर्ष का मतलब ये है यहाँ पे कि आबादी पूरी दुनिया की घट गई। इसलिए घट गई क्योंकि विद्यार्थियों 1914 से 1918 तक चल रहा था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, और इस वर्ष इस वर्ल्ड वॉर की वजह से दुनिया के बहुत सारे जो है सैनिक मारे गए, दुनिया के बहुत सारे स्त्री पुरुष मारे गए। इस वजह से दुनिया की आबादी बढ़ने के बजाय घट गई। तो ध्यान रखना 1921 जो है महान विभाजक वर्ष के रूप में जाना जाता है। भारत में भी पूछता है लघु विभाजक वर्ष कौन सा है, तो वो है 1951, और उसका रीज़न क्या है, भारत का विभाजन हो गया, भारत और पाकिस्तान अलग अलग हो गए, तो फिर पहले जनगणना कुछ मतलब पहले जनसंख्या कुछ और रही होगी, फिर विभाजन हो गया भारत पाकिस्तान का, तो जनसंख्या हो गई कम। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम देखते हैं भारत में धार्मिक जनसंख्या। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पेपर में आपसे पूछ सकता है कि बताइए प्रमुख चार धार्मिक समूह कौन से हैं, इनको क्रम से लगाने के लिए आ सकता है भैया। तो देखो हिंदुओं की जो अभी के अनुसार जो पॉपुलेशन है हिंदुओं की 2011 के अनुसार वो है टोटल पॉपुलेशन का 79.8% जो है हमारे यहाँ पर हिंदू हैं, ध्यान रखना, ठीक है। हाँ जी, तो भारत में जो हिंदू हैं वो हैं कुल आबादी का 79.8। मुसलमानों की बात करें तो वो हैं 14.2 यानी 14.2% मुसलमान हैं। और ईसाइयों की बात की जाए तो ईसाई हैं 2.3% भारत की कुल आबादी का। सिखों की बात करें तो वो हैं 1.7% कुल आबादी का। बौद्धों की बात करें तो वो हैं 0.7% कुल आबादी का। और जैनों की बात करें तो वो हैं 0.4% कुल आबादी का, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसमें से अगर हम वृद्धि देखना चाहें तो ये वृद्धि भी लिखी हुई है कि 2001 से 2011 में किस धर्म ने कितनी वृद्धि की। तो हिंदुओं की अगर हम बात करें तो हिंदुओं की टोटल पॉपुलेशन में विद्यार्थियों 16.8% की वृद्धि हुई। मुसलमानों की टोटल पॉपुलेशन 10 साल में 24.6% बढ़ गई। ईसाइयों की कुल आबादी 15.5% बढ़ गई और सिखों की आबादी 8.4% बढ़ गई यहाँ पर। तो सबसे ज़्यादा जो समूह ने वृद्धि की है वो है मुस्लिम, ध्यान रखना, ठीक है। तो इनको क्रम से लगाने के लिए आ सकता है कि भारत के चार सबसे बड़े धार्मिक समूह बताइए, तो आप जवाब देंगे हिंदू, मुस्लिम, ईसाई और सिख, ठीक है। तो वो आपने गाना याद किया होगा, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, है ना। तो उसमें बस आपको क्या करना है, सिख को नीचे ले आना है, ईसाई को ऊपर ले आना है, बाकी सब सेम है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आगे देखते हैं। <clears throat> आगे यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है जो है T F R. T F R का मतलब होता है टोटल फर्टिलिटी रेट, यानी ये है कुल प्रजनन दर, ठीक है, यानी भारत में प्रजनन दर अभी कितनी है। और ये जो डेटा है ये लेटेस्ट है। तो भारत में अभी जो कुल प्रजनन दर है वो है 2.2, ठीक है, ये काफ़ी ठीक है, ठीक। और मैं आपको बता दूं कि जो आदर्श प्रजनन दर होती है विद्यार्थियों वो होती है दो दशमलव एक, यानी अगर किसी स्थान की आबादी दो दशमलव एक प्रजनन दर के हिसाब से बढ़ रही है तो ये काफ़ी अच्छा माना जाता है। अगर कहीं का प्रजनन दर दो दशमलव एक है तो इसका मतलब ये हुआ कि जितने लोग वहाँ पैदा होंगे उतने ही लोग मर जाएंगे, यानी जितने लोग मर रहे होंगे उतने ही लोग पैदा हो रहे हैं। इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि ना तो आबादी बढ़ेगी ना ही घटेगी। अगर कहीं की जो प्रजनन दर है दो दशमलव एक है तो वहाँ की आबादी स्थिर हो जाती है, फिर उस क्षेत्र की आबादी ना तो बढ़ती है ना तो घटती है। तो ये आदर्श स्थिति है दो दशमलव एक की, और अभी हम कहाँ पर हैं, हम हैं दो दशमलव दो पर, तो शीघ्र ही हम इसको अचीव कर लेंगे, ध्यान रखना। ये है आदर्श प्रजनन दर जो होनी चाहिए दो दशमलव एक, और भारत की है अभी दो, दो दशमलव दो, ठीक है। शीघ्र ही हम इसको अचीव कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। जो पढ़े लिखे लोग होते हैं ज़्यादा बच्चे पैदा नहीं करते, सीधी बात यह है। और अगर हम राज्यों में देखें तो राज्यों में सबसे ज़्यादा प्रजनन दर है बिहार की तीन दशमलव तीन की, ध्यान रखना, ठीक है। तीन दशमलव तीन की जो प्रजनन दर है वो बिहार में है। और अगर हम न्यूनतम देखें तो वो दिल्ली में है, वो है वन पॉइंट फाइव, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे यूपी की पूछ ले, यूपी की प्रजनन दर कितनी है तो बिल्कुल पूछ सकता है, तो ये है भैया दो दशमलव नौ। तो यूपी की प्रजनन दर भी काफ़ी हाई है, इसको कम करना पड़ेगा और ये लोग ही करेंगे, सरकार इसमें क्या करेगी। अगला है मातृत्व मृत्यु दर, इसे बोलते हैं एमएमआर यानी मदर मॉर्टेलिटी रेट। तो ये है भारत की मातृत्व मृत्यु दर। देखिए मातृत्व मृत्यु दर का मतलब ये हो गया कि अगर हज़ार महिलाएं प्रेग्नेंट हैं, अगर हज़ार महिलाएं गर्भवती हैं तो गर्भावस्था के दौरान या प्रेगनेंसी के दौरान या बच्चा जन्म देते समय कितनी महिलाओं की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो ये कहलाता है मातृत्व मृत्यु दर। तो मातृत्व मृत्यु दर जो है अभी पूरे भारत की हम बात करें तो वो है एक सौ तेरह प्रति हज़ार, यानी अगर हज़ार महिलाएं गर्भवती होती हैं तो गर्भावस्था के दौरान एक सौ तेरह की मृत्यु हो जाती है, ध्यान रखेंगे। राज्यों में अगर हम देखें तो राज्यों में सर्वाधिक एमएमआर कहाँ पर है भैया, तो राज्यों में सर्वाधिक एमएमआर है असम में, ध्यान रखा जाए। राज्यों में सर्वाधिक एमएमआर कहाँ पर है, असम में, यहाँ पर है दो सौ पंद्रह। यूपी में अगर हम देखें यूपी में कितना है तो यूपी में एक सौ सत्तानवे है, ये भी ध्यान रखना। और अगर हम देखें किस स्टेट में न्यूनतम एमएमआर है तो वो है भैया केरल में केवल तैंतालीस। तो ये आपको ध्यान रखने हैं, सबसे ज़्यादा है असम में, सबसे कम है केरल में, और यूपी में जो है वो है एक सौ सत्तानवे। अगला है आपका आईएमआर इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट यानी शिशु मृत्यु दर, यानी जब बच्चे जो होते हैं जिनकी उम्र जीरो से छः वर्ष है, तो ऐसे कितने बच्चे हैं जिनकी मृत्यु हो जाती है जीरो से छः वर्ष तक के बच्चों की मृत्यु जो है, मतलब कितने बच्चे ऐसे हैं जो जीरो से छः साल की उम्र में ही गुजर जाते हैं, मर जाते हैं, उनकी बात हो रही है यहाँ पे।
तो भारत की जो शिशु मृत्यु दर है विद्यार्थियों वो है बत्तीस, यानी अगर हज़ार बच्चे जन्म लेते हैं तो उनमें से बत्तीस बच्चे जो हैं वो छः वर्ष की उम्र से पहले ही एक्सपायर कर जाते हैं। तो ये है डेटा भारत का। राज्यों में सबसे ज़्यादा जो आईएमआर है वो है मध्य प्रदेश का, यानी यहाँ पर हज़ार बच्चों में से अड़तालीस बच्चे ऐसे होते हैं जो छः वर्ष की उम्र से पहले ही गुजर जाते हैं। और न्यूनतम है नागालैंड का। ऑब्वियस बात है नागालैंड का न्यूनतम ही होगा, जब वहाँ आबादी बढ़ी नहीं रही है तो बच्चे ही नहीं है, बच्चे होंगे तभी आबादी बढ़ेगी ना, तो अब बच्चे ही नहीं है वहाँ पे तो ऑब्वियस बात है बच्चे जब हैं ही नहीं तो मृत्यु कहाँ से होगी, तो नागालैंड का न्यूनतम है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है यहाँ पर वो ये कि मिजोरम ने आईएमआर को लेकर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, यानी इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट को लेकर बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस किया है मिजोरम ने। मिजोरम का जो आईएमआर था वो था पंद्रह, जिसे वह घटा करके ले आया पाँच तक। तो आईएमआर को पंद्रह से घटाकर पाँच तक ले आया मिजोरम, जैसा कि आप यहाँ देख पाओगे। तो ये बहुत ही शानदार काम है, तो ध्यान रखना ये पेपर में सीधे सीधे पूछ लेगा कि कौन सा स्टेट जो है अपने आईएमआर को पंद्रह से घटाकर पाँच पर ले आया, तो आप आंसर करेंगे मिजोरम। अच्छा, यूपी की बात करें, यूपी का कितना है भैया, तो यूपी का है तैंतालीस, यानी हज़ार बच्चों में से तैंतालीस बच्चे छः वर्ष की उम्र से पहले ही गुजर जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं भारत की मृत्यु दर। तो भारत की मृत्यु दर है अभी छः दशमलव दो, ध्यान रखना। राज्यों में सर्वाधिक मृत्यु दर किसकी है, तो छत्तीसगढ़ की है आठ प्रतिशत। न्यूनतम मृत्यु दर किसकी है, दिल्ली की है तीन दशमलव तीन प्रतिशत। ऑब्वियस बात है जहाँ पे स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी होंगी वहाँ पे मृत्यु दर कम होगी। यूपी की मृत्यु दर है छः दशमलव छः प्रतिशत, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे हम देखें, थोड़ा यूपी का इसमें देख लेते हैं। तो यूपी की जन्म दर है पच्चीस दशमलव छः और मृत्यु दर है छः दशमलव छः। शिशु मृत्यु दर है तैंतालीस प्रतिशत, जैसा कि मैंने बताया आपको, मतलब ये हज़ार में चलता है शिशु मृत्यु दर। और कुल जो कुल प्रजनन दर है वो है दो दशमलव नौ। तो यहाँ पर देखिए ये हमने डाटा लिया पूरा का पूरा भारत की जनगणना का। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। कोई भी पॉइंट ना समझ में आया हो तो बेझिझक पूछ लीजिए। अगली जो हमारी क्लास रहेगी वो रहेगी यूपी की, यूपी की जनगणना, ठीक है। तो यूपी की जनगणना को भी हम अगली क्लास में कवर कर लेंगे। अगर इसमें कोई पॉइंट ना क्लियर हुआ हो तो बेझिझक पूछ लीजिए। वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लगे हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए, जय हिंद, जय भारत।